नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो कुछ खास लोगों के लिए है। उन खास लोगों के लिए जो अपने डबल स्टैंडर्ड, डबल चेहरे के लिए हमेशा से जाने जाते हैं। बॉलीवुड में हर साल तकरीबन 1200-1300 मूवी रिलीज़ होता है। जब मूवी रिलीज़ होता है तो उसकी एनालाइज करने के लिए कुछ लोग क्रिटिक्स का काम करते हैं, जैसे मीडिया में होता है। आजकल यूट्यूब चैनल भी काफ़ी खुल चुके हैं जो मूवीज़ अच्छी हैं बुरी हैं ये चीज़ें बताते हैं। लेकिन इसमें भी बहुत सारे लोग हैं जो डबल स्टैंडर्ड से काम करते हैं, जो हमेशा नेगेटिव बातें ही करते हैं। किसी भी अच्छी मूवी को वो हमेशा कभी भी सपोर्ट नहीं करते हैं। हमेशा बड़ी फिल्मों के बारे में ही बातचीत करेंगे। हमेशा वो जब ट्रेलर आ जाता है मूवीज़ का तो उसकी फेक हाइप बनाते हैं, चाहे मूवी में कुछ भी ना हो, जिनसे उनको पैसे मिलते हैं। ऐसा काम करने वाले मेरी नज़र में फ़िलहाल 3 लोग हैं जिनके चैनल्स बहुत बड़े बड़े हैं। पहले नंबर पे आती है लड़की Filmi Indian. इस लड़की का चैनल है Filmi Indian के नाम पे। इस लड़की को मतलब कुछ भी करने से पहले ये सोचती नहीं है, कहने से पहले नहीं सोचती है। जितनी भी बेकार मूवीज़ आएंगी, चाहे वो किसी भी इंडस्ट्री से आए, सबसे ज़्यादा हाइप ये लड़की बनाती है। 600 करोड़, 1000 करोड़, ऊपर से थंबनेल इतने फेक होते हैं इसके कि जो इसने थंबनेल लगाया होता है उसमें वीडियो में वो बात ये कभी कर ही नहीं रही होती है। हमेशा गलत इन्फॉर्मेशन शेयर करेगी, हमेशा गलत कलेक्शन शेयर करेगी, हमेशा ही गलत बात करती है ये। इतनी डबल स्टैंडर्ड लड़की मैंने ज़िंदगी में आज तक नहीं देखी है। इतनी डबल फेस वाली क्रिटिक्स मैंने आज तक नहीं देखी है। हमेशा जो भी इनके साथ जुड़े हुए हैं, बहुत सारे सब्सक्राइबर हैं, इनको कमेंट्स में भी बताते हैं कि आप गलत इन्फॉर्मेशन शेयर कर रहे हैं, आप गलत कलेक्शन शेयर कर रहे हैं, लेकिन फिर भी कंटिन्यूसली ये हमेशा ही आपको नेगेटिव तरीके से कुछ गलत मूवीज़ का प्रमोशन करते हुए शरेआम दिख जाएगी, है ना। कभी बॉलीवुड का बाप बोल देगी, कभी हॉलीवुड का बाप बोल देगी, कभी कुछ भी ऐसा बेकार से बेकार थंबनेल लगाकर ये फालतू मूवीज़ को हमेशा ही प्रमोट करती हुई आपको नज़र आएगी। इसका नाम तो मुझे नहीं पता है, लेकिन इनका चैनल है Filmi Indian के नाम से। और इससे बड़ी डबल स्टैंडर्ड लड़की जो क्रिटिक्स है, जो मूवीज़ को अच्छा बुरा बताते हैं, कोई भी नहीं है।
नंबर 2 पे आ जाते हैं KRK। KRK एक जोकर है, वो क्रिटिक्स नहीं है, वो सिर्फ एक जोकर है। जितनी नेगेटिविटी वो फैलाता है मूवीज़ के बारे में या एक्टर्स की बेइज्जती करने के बारे में, वो कसम से कई बार तो उसके ऊपर ना इतना गुस्सा आ रहा होता है कि अगर ये सामने होता तो इसको सच में पेल दिया होता। किसी भी एक्टर का मजाक उड़ाना हो, किसी की एक्टर की पर्सनल लाइफ के बारे में बात करना हो, कुछ भी ऐसा हमेशा गलत बोलेगा, हमेशा ही। कभी इस बंदे ने जब जैसे ही करण जौहर की कोई भी मूवी आएगी, बेकार से बेकार मूवी, इसको 25 लाख आ जाते हैं उस चीज़ के जिसका पर्दाफाश अजय देवगन ने 2016 में शिवाय के टाइम पे किया था। इसने शिवाय के मेरे ख्याल से रोनी स्क्रूवाला को शायद बोला था कि मुझे करण जौहर ने 25 लाख रुपया दे दिए हैं कि शिवाय को गलत बताना है, बेकार फिल्म बताना है और ए दिल है मुश्किल को अच्छी मूवी बताना है, जबकि मूवीज दोनों अच्छी थी, दोनों चली थी। तो इस बंदे का कोई भी स्टैंडर्ड नहीं है। खुद इसने एक मूवी बनाई थी आज से तकरीबन 20-22 साल पहले, देशद्रोही। हजारों ट्रोल्स करते हैं लोग इसको आज तक भी उस फिल्म के लिए। लेकिन इस बंदे को जहां से पैसे आ जाएंगे वहां पे ये हर एक एरी गैरी मूवी को भी बहुत तगड़ी मूवी बता देगा। सुशांत सिंह राजपूत को इस बंदे ने इतना ट्रोल किया है, उसकी हर मूवी को इतना बका है इस बंदे ने, लेकिन जब वो इस दुनिया में नहीं रहा तो ये उसके तारीफ करने लग गया, उसके बारे में बातचीत करने लग गया, बहुत अच्छा बंदा था जी, बहुत ये था वो था, ऐसी चीज़ें। तो KRK एक जोकर क्रिटिक्स है जो हमेशा ही गलत बात बोलेगा, बेकार सी बेकार मूवी को भी अच्छी बोल देगा, पैसे जहाँ से मिल जाते हैं, और अच्छी से अच्छी मूवी को भी बेकार बोल देगा। वो अपने आप को ब्रांड बोलता है, ब्रांड नहीं वो भांड है सच में, वो ब्रांड नहीं है, KRK भांड है। भांड क्या है कि जहाँ से पैसा मिलेगा उसकी तरफदारी करेगा और जिधर से पैसा नहीं मिलेगा तो उस मूवी के खिलाफ ये हमेशा गलत बोलेगा, चाहे मूवी कितनी भी अच्छी क्यों ना हो, मूवी कितनी भी अच्छी परफॉर्मेंस दे दे, लेकिन नहीं। अब शहजादा मूवी को ये कभी भी फ्लॉप नहीं मानता है, ये बोलता है कि उसने इतना बिजनेस कर लिया, लेकिन थिएटर्स में तो वो बिल्कुल फ्लॉप रही थी। इसलिए नहीं बोलता है क्योंकि उससे इसको पैसा मिला था। रॉकी रानी की प्रेम कहानी को ये ब्लॉकबस्टर बोलता है क्योंकि उससे उसको पैसा मिला था। तो जिस जिस से भी पैसा मिल जाएगा उसको ये बंदा हमेशा अच्छा बोलेगा, जिससे पैसा नहीं मिलेगा उस बंदे को ये पर्सनली अटैक कर करके ब्लैकमेल करेगा कि मुझे पैसा दो अगर मुझसे अच्छा कहलवाना है तो। नंबर 3 पे आते हैं प्रतीक बड़बोले साहब। इस बंदे के दिमाग में नफरत और जहर इतनी भर चुकी है, इतनी भर चुकी ये हर चीज़ को धार्मिक एंगल से देखता है, हर चीज़ को धर्म के साथ जोड़ देता है। हमेशा इतनी गंदी नेगेटिविटी फैलाएगा ये बंदा किसी भी मूवी के लिए, किसी भी मूवी के लिए। सिर्फ जो मोदी जी को खुश करने में फिल्म बनी होगी, या भक्तों को खुश करने के लिए फिल्म बनी होगी, जो धार्मिक एंगल को क्रिएट करके मूवी बनाई हो गई होगी, वो इसको बहुत अच्छी लगेगी, उसको ये खुलेआम प्रमोट करेगा, गाली नहीं बकेगा। लेकिन कोई भी अच्छी मूवी आएगी अलग से, चाहे वो किसी भी बॉलीवुड एक्टर की हो, इस बंदे ने उसके बारे में हमेशा ही नेगेटिव बात करनी है, हमेशा उसको गाली देनी है, हमेशा ये बोलेगा हमारी संस्कृति के खिलाफ है। संस्कृति के खिलाफ तो फिल्म देखना भी है भाई, तो तू क्यों देखता है फिल्में फिर? संस्कृति के खिलाफ तो किसी को गाली देना भी है भाई, तो क्यों देता है गाली फिर, अगर तुझे इतना ही संस्कृति की पड़ी हुई है। अब ये एलविश यादव है, एलविश यादव की पुरानी वीडियोस उठा के देखना, उसने हिंदू धर्म को इतना गिराया है, इतना उसका मजाक उड़ाया है अपनी अपनी वीडियोस में। अब तुम लोग उसको अपना लीडर मान के बैठे हो, क्यों? क्योंकि वो बाकी मुस्लिम लोगों के खिलाफ या सिखों के खिलाफ, किसी के भी खिलाफ वो नफरत फैलाता है, जहर उगलता है। तो जो बंदा आजकल जहर उगल रहा है, नफरत फैला रहा है, नेगेटिविटी फैला रहा है, किसी भी बंदे को किसी भी चीज़ के लिए क्रिटिसाइज़ कर रहा है बिना किसी मतलब के, उस बंदे को आप लोग अपना लीडर चुन लेते हो, क्योंकि जब तक मतलब उसके दिमाग में इतनी नफरत और जहर भरी होती है। एलविश यादव हो गया, ये प्रतीक बड़बोले हो गया, मुझे तो नाम भी नहीं इसका पता पूरा, लेकिन जब भी इनकी वीडियो देखो इन्होंने हमेशा हगना ही होता है। दिमाग में इतनी नफरत लेके चलते हैं, नेगेटिविटी लेके चलते हैं, इनको हर बंदा ही गलत नज़र आता है। सो इन लोगों को यार प्लीज़ अवॉइड करें। ये लोग सिर्फ और सिर्फ नेगेटिविटी, गलत इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं, गलत कलेक्शन शेयर करते हैं और सभी लोगों को पर्सनली अटैक करते हैं। सो इनको आप अवॉइड करें अगर आपने अच्छा कंटेंट देखना है तो। सही इन्फॉर्मेशन देखने के लिए आप अच्छे लोगों को फॉलो कीजिए, अच्छे लोगों को सब्सक्राइब कीजिए, जिसमें एक है योगी बोलता है लड़का, रिव्यूज़ करता है मूवीज़ के, बहुत अच्छे तरीके से करता है, अच्छी इन्फॉर्मेशन शेयर करता है। एक लड़का है ये फाइव सोशल नाम से एक चैनल है, उसको आप सब्सक्राइब कीजिए, बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन और बहुत ढंग से रिव्यू करते हैं, बिना किसी नेगेटिविटी के, बिना किसी हेट के। इन लोगों को आपने सब्सक्राइब कर रखा है जो ऑलरेडी ही दिमाग में इतनी नफरत और इतनी नेगेटिविटी लेकर चलते हैं।
समझ से बाहर है ये बातें। सो अच्छे लोगों को सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों, इन लोगों से बचिए, क्योंकि आने वाले टाइम में ये लोग आपके दिमाग में भी इतनी नफ़रत भर देंगे कि आपको भी अपने तरह नफ़रती चिंटू बना लेंगे। धन्यवाद। अगर आपकी कोई भी कंप्लेंट या कोई राय है इस वीडियो के रिगार्डिंग तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं सबका रिप्लाई करूंगा। धन्यवाद, thank you.